दोस्तों, Madhya Pradesh का धार जिला पिछले साल भी बहुत न्यूज में आया था। दोस्तों, Madhya Pradesh के धार जिले में लास्ट ईयर लगभग जून के महीने के आसपास एक नई रिसर्च हुई थी, जहां पर यह पता चला था कि वहां डायनासोर के कुछ अंडे मिले हैं। वहां पर डायनासोर के कुछ अलग तरीके के अंडे मिले थे, जैसे पक्षियों के अंडे होते हैं, एग इन एग टाइप वाले। और दोस्तों दोबारा फिर से यानी कि जनवरी 2023 में ऐसी ही खबर दोबारा निकल के आ रही है सेम जगह Madhya Pradesh के जिले धार से। आप देख सकते हैं कि दोस्तों जनवरी 2023 की ही खबर है कि वैज्ञानिकों ने डायनासोर के घोंसले और लगभग 265 फॉसिल्ड एग को Madhya Pradesh की नर्मदा वैली यानी कि नर्मदा घाटी से प्राप्त किया है। दोस्तों यहाँ के लोगों के लिए ये जो डायनासोर के अंडे हैं ये बहुत ही मामूली जैसी चीज़ है। यहाँ पे कई लोग उन डायनासोर के अंडों की पूजा कर रहे हैं, कई लोग उन्हें एवं यूज कर रहे हैं पत्थर से समझ के। लेकिन जब साइंटिस्ट यहाँ पर पहुंचे तब उन्होंने देखा कि भगवान ये तो इतनी बड़ी जीवाश्म की चीज़ है, ये तो इतना बड़ा फॉसिल है जिससे ना जाने कौन कौन सी खोजें की जा सकती हैं, कौन कौन सी रिसर्च की जा सकती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक नई खोज में जो पेलियंटोलॉजिस्ट हैं, अब ये क्या होते हैं भाई, आप देख सकते हैं कि ऐसा कोई भी व्यक्ति जो जीवाश्मों का अध्ययन इसीलिए करता है जिससे वह पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति का इतिहास जान सके, ऐसे व्यक्ति को पेलियंटोलॉजिस्ट कहते हैं। तो अब यहाँ पे ये जो पेलियंटोलॉजिस्ट हैं इन्होंने Madhya Pradesh के धार जिले में लगभग 256 जीवाश्म अंडे, मतलब वो अंडे जो बिल्कुल अब पूरी तरीके से खराब हो चुके हैं, अब उनमें से डायनासोर तो निकलने नहीं वाले, तो वो अंडे और 92 नेस्ट यानी कि 92 घोंसले प्राप्त किए हैं। किसके? उन्हें ये घोंसले मिले हैं हार्बीवोरस टाइटेनोसॉरस के। दोस्तों टाइटेनोसॉरस सबसे विशालकाय डायनासोर की श्रेणी को कहा जाता है, जो कि शाकाहारी होती है, हार्बीवोरस होती है। और इन्हीं के अंडे और जो घोंसले हैं वह Madhya Pradesh के धार जिले से मिले हैं। अब आप देख सकते हैं कि नर्मदा घाटी का यह जो क्षेत्र है डायनासोर के अंडों के लिए आपको ज्यादा ही फेमस हो रहा है। यहाँ पर पहले भी जबलपुर में, इसके अलावा गुजरात के कई जिलों में भी इस तरीके से डायनासोर के जीवाश्म अंडों के अवशेष पाए गए हैं। सो कहीं ना कहीं यह माना जा रहा है कि ये जो क्षेत्र है नर्मदा घाटी का क्षेत्र, ये कहीं ना कहीं डायनासोर के रहने का मुख्य स्थान रहा होगा, या फिर यह वो स्थान रहा होगा जहां पर डायनासोर अपने अंडे दिया करते थे। अब यहाँ पर जो रिसर्चर्स हैं उनका कहना है कि यहाँ पर किसी तरह की कोई हड्डी नहीं मिली है, इसीलिए इन अंडों की सिटी स्कैन करनी पड़ेगी और इन माइक्रो सिटी स्कैन जैसी चीजों के बाद ही और ज्यादा जानकारी जो है वो दी जा सकेगी। इससे पहले जून के महीने में भी मैंने आप लोगों को बताया था कि डायनासोर फॉसिल नेशनल पार्क यानी कि डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान से एग विद इन एग इस तरीके का जो रेयर फिनोमिना है ये हम लोगों को देखने को मिला था।
असामान्य डायनासोर के अंडे जून के महीने में भी मिले थे। और अब फिर जनवरी 2023 में एक बार फिर हम लोगों को Madhya Pradesh के इसी धार जिले से डायनासोर के जो जीवाश्म अंडे हैं और जो घोंसले हैं उनका प्रमाण मिला है, वह हमें यहाँ पर मिले हैं। सो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि वास्तव में ये जो डायनासोर हैं जो किसी ज़माने में हमारी संपूर्ण पृथ्वी के अलग-अलग क्षेत्रों में राज किया करते थे और माना जाता है कि किसी एक शुद्ध ग्रह, किसी एक एस्टेरॉयड के पृथ्वी से टकराने की वजह से वह विलुप्त हो गए, उनके बारे में हमें बहुत सी नई चीज़ें पता चल रही हैं। इन रिसर्च के माध्यम से हम कहीं ना कहीं पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति के बारे में और चीज़ें पता कर पाएंगे। इसी के साथ दोस्तों आप ये भी देख सकते हैं कि यहाँ पर Madhya Pradesh का ये जो धार जिला है, इसी के साथ आपको यहाँ पर ये भी देखना है कि Madhya Pradesh के धार जिले के अलावा आपको और भी जो चीजें याद रखनी है वो ये है कि Madhya Pradesh के इसी धार जिले में क्या है। Madhya Pradesh के इसी धार जिले में दोस्तों फॉसिल नेशनल पार्क है। भारत का एक डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान भी Madhya Pradesh के इसी धार जिले में है, एमपी में है। क्या? डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान। दोस्तों याद रखिएगा कि गणतंत्र दिवस के इस शुभ अवसर पर Unacademy आपको दे रहा है 20% डिस्काउंट। Unacademy की तरफ से आपको यहाँ पे 20% डिस्काउंट मिल रहा है, जिससे आप लोग अपनी प्रिपरेशन को बहुत ही आसानी से शुरू कर सकते हैं। तो Unacademy प्लस पर मिलने वाले इस 20% डिस्काउंट के लिए आपको जो कोड यूज करना है वो है अपूर्वा 23।